हेलो बच्चों, आज की क्लास में मैं आप लोगों को सिंप्लीफाई से रिलेटेड एक क्वेश्चन यहाँ पर कराने वाली हूँ, जो एक्सपोनेंट का क्वेश्चन है। एक्सपोनेंट एंड पावर वाला जो चैप्टर है उसका ये क्वेश्चन है। तो आपको ये पूरा सिंप्लीफाई करना है। तो देखो पार्ट्स यहाँ पर नेगेटिव में, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। आपको पता है जब भी पावर नेगेटिव में होता है तो बेस रेसिप्रोकल हो जाता है। तो ये हो जाएगा वन अपॉन टू की पावर फोर मल्टीप्लाई ये थाउजेंड ऐसी है, यहाँ हो जाएगा वन अपॉन फाइव की पावर थ्री, बेस रेसिप्रोकल हो गया, पावर पॉजिटिव हो गई। सेम यहाँ पर हो जाएगा वन अपॉन थ्री की पावर फोर, ठीक है। अब अगर हम सिंप्लीफाई देखें तो वन अपॉन टू इंटू में one upon two into one upon two into one upon two से चार बार लिख सकते हैं। बिल्कुल सिंपल तरीके से करा रही हूँ ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। वन अपॉन फाइव को भी मैं यहाँ पर तीन बार लिख सकती हूँ। अभी मैं सिर्फ ये न्यूमरेटर लिख रही हूँ, डिनोमिनेटर यहाँ लिखने वाली हूँ। वन अपॉन थ्री इंटू में वन अपॉन थ्री इंटू में one upon three into one upon three, ठीक है। कट कर दो जो जिससे कट हो रहा है इजली, जैसे ये इससे कट हो रहा है थ्री पे, ये इससे कट हो गया, तो नीचे डिनोमिनेटर में सिर्फ वन अपॉन नाइन बचा, थ्री इंटू थ्री नाइन आ गया। अब न्यूमरेटर देखो, टू से इसको कट किया तो फाइव हंड्रेड आया, इस फाइव से इसको कट कर दिया तो हंड्रेड आ गया, ठीक है। अब यहाँ पर अभी और कट हो जाएगा ये, पहले थोड़ा लिख लेते हैं ताकि स्टेप्स में आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। आपके पास तीन बार ये बचा है वन अपॉन टू, एक बार हंड्रेड है और दो बार है वन अपॉन फाइव, ठीक है। अभी आप इसको फाइव से भी कट कर सकते हो, ट्वेंटी आ जाएगा, कर सकते हो ना। फिर दोबारा फाइव से कट कर सकते हो, फोर आ जाएगा। फिर इस फोर टू से कट कर दिया, इस टू को इस टू से कर दिया, तो ऊपर बचा आपके पास सिर्फ वन अपॉन टू और नीचे आपके पास बचा डिनोमिनेटर में वन अपॉन नाइन। ये नीचे से ऊपर जाएगा तो रेसिप्रोकल हो जाएगा, नाइन अपॉन वन हो जाएगा। तो आपका आंसर कितना आ गया, नाइन अपॉन टू हो गया सिंप्लीफाई। ये था आपके पास सिंप्लीफाई। क्लियर हुआ? कहीं दिक्कत लगे कमेंट करके पूछ लेना, बिल्कुल इजी तरीके से समझाया है, वैसे कहीं दिक्कत होनी नहीं चाहिए, फिर भी दिक्कत लगे कमेंट करके पूछ लेना। ऐसे ही और क्वेश्चंस चैनल पे आपको मिलते रहेंगे, तो चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करना। Thank you.